नहीं करूंगा, मैं चैन से नहीं बैठूंगा नए शिक्षा संक्थान बने और इंफ्रस्ट्रक्चर में सुथार हो और परियावरन स्वच्छ हो ये है आजबा का संकल मोदी की गैरंटी मोदी सरकार में पारदर्शी परिक्षाओं से लाखों युवाओं को रोजगार मिला है और पेपर लीक पर भी बड़ा कानून बना है अब इस कानून को लागू करेंगे नैशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होगी हर नागरिक को हाई क्वालिटी शिक्षा प्राप्थ होगी और खेल वीरों तयार हो जाओ हम 2036 में उलिम्पिक्स की मेजबानी करेंगे ये है मोदी की गैरंटी युवाओं के लिए इंफ्रस्ट्रक्चर, इंवेस्टमेंट, मैनिफाक्चरिंग, हाई वैल्यू सर्विस, स्टार्ट अप्स, तूरिजम और स्पोर्ट्स के माध्यम से लाखों रोजगार के अवसर पैदा करेंगे ये है भाजपा का संखल्प मोदी की गैरंटी मोदी सरकार का मंत्र है शक्ति की बंदना करते हुए मोदी जी ने लखपती दीडी का विचार रखा और एक करोड पहने लखपती दीडी बन भी गई है आगे तीन करोड को बनाएंगे महिला स्वयम सहायता को सर्विस से जोड़कर नए अवसर देंगे साथ ही सवाइकल कैंसर प्रेस्ट कैंसर ऑस्टियो परोसिस इत्यादी समस्याओं पर भी खास ध्यान दिया जाएगा महिलाओं के लिए सार्वजनिक स्थानों पर शोचाले बनाए जाएंगे नारी बंदन अधिनियम को करेंगे हम श्री अन्न को सुपर फूड की तरह स्थापित करेंगे नैनो यूरिया और प्राकृतिक छेती से जमीन की सुरक्षा करेंगे हम क्रिशीगत शक्ति के रूप में क्रिशी इंफ्रस्ट्रक्चर का विशेश विकास करेंगे मच्वारों के जीवन छूते हर पहलू जैसे की नाओ का बीमा, फिश प्रोसेसिंग यूनित, सैटलाइट द्वारा समय पर जानकारी इन सभी को मजबूत करेंगे मच्वली पालुकों को सीवीड और मोटी की खेती के लिए भी प्रोटसाहिद करेंगे ये है भाजपा का संकल, मोदी की गैरंटी हम गिग वरकर्ज, माइगरंट वरकर्ज, टैक्सी ड्राइवर्ज, ट्रक ड्राइवर, आटो ड्राइवर, कुली, घरों में काम करने वाले श्रमक सभी को इश्रम पर जोड़कर उन तक कल्यानकारी योजनाएं पहुँचाएंगे हाइवे पर ट्रक चालकों के लिए आधुनिक सुविधाएं बनवाएंगे, ये है मोदी की गैरंटी मेरे साथ जो मैं आपको गारंटी देता हूँ, आपका सप्रा, ये मोदी का संकल्प है भारत की प्राचीन योग की विरासत को एक एमबैसेडर बनकर मोदी जी ने दुनिया तक पहुँचाया है आगे योग का ओफिशल सर्टिफिकेशन भारत देगा, ये मोदी की गैरंटी है विश्व भर में धिरुवलुबर कल्चरल सेंटर के माध्यम से भारत की संस्कृती को विश्व में ले जाएंगे भारत की क्लासिकल भाषाओं के अध्ययन की विवस्था उच्च शिक्षन संस्थाओं में करेंगे पिछले दस साल साक्षी हैं, हर वंचित वर्ग को वरियता देती है मोदी सरकान आगे दो हजार पचीस को जन जातिये गौरव वर्ष के रूप में खोशित करेंगे और एक लव्य स्कूल पी-एम जन्मन वन उत्पादों में वैल्यू एडिशन एवं एको तूरिजम को बढ़ावा देंगे OBC, SC और SD समुदायों को जीवन के हर प्शेतर में सम्मान देंगे मैं आपको गांजी देता हूँ हर पल देश के नाम हर पल आपके नाम 24 by 7 for 2047 सब जानते हैं मोदी जी जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं आगे भारत को Global Manufacturing Hub बनाने की गैरंटी है मोदी जी की और इस से लाखों रोजगार के अवसर पैदा करने की हमारे शेहरों को और लिविबल बनाने की गैरंटी है मोदी जी की Urban Housing, Transportation, Water Management, साफ हवा, कचरे के धेर से मुक्ती और स्वच पानी के लिए मिशन मोड पर काम करेगी मोदी सरकार विरासत से विकास के भी अंगिनत भव्यत दिव्य उदाहरन हम देख चुके हैं पिछले दस साल आगे हम विश्व भर में रामायन उत्सव बनाएंगे तथा अयोध्या जी का और विकास करेंगे ये है भाजवा का संकल मोदी की गैरंटी मैं अगर प्रस्टाचार पराज कड़ा प्रहार कर रहा हूँ तो ये आपके बहतर भविश्य के लिए ही है प्रस्टाचारी गरीब के सफनों को तोड़ते हैं आपको लूटते हैं प्रस्टाचार के खिलाफ और सक्त का रिवाई होगी परफॉम, रिफॉम, ट्रांस्फॉम का हमारा पंत्र शासन के हर क्षेत्र में लागू होगा लागू होगी भार्तिय न्याय सहिता भी वन नेशन, वन इलेक्शन और कॉमन इलेक्टोरल रोल की भी विवथ्था आएगी समर्द्ध भारत बनाने के लिए विश्व कर्मा परिवार जन्द, MSME और छोटे ट्रेडर्स को स्किल सिखाने की, क्रेडिट देने की और उनके उतपादन को बाजार से जोडने की गैरंटी है मोदी सरकार की याद है हम सब को 2004 से 2014 तक भारत की अर्थविवस्था विश्व में 11 स्थान पर अटकी रही और समस्वर्शों में मोदी जी भारत को 11 से 5 स्थान पर लाए और आगे विश्व की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ती बनाने की गैरंटी है मोदी जी की रेल्वे में नई पटरियां जुडेंगी नई बंदे भारत, अमरिद भारत और नमो भारत ट्रेने आएंगी विश्वस्तरिय स्टेशन बनेंगे और आने वाले वर्शों में वेटिंग लिस्ट की समस्या एकदम समाप्थ हो जाएगी नए एयरपोर्ट, हाइवे, मेट्रो, वाटर मेट्रो पंते रहेंगे और उत्तरी तक्षणी और पूर्विय भारत में बुलट ट्रेन कोरिडोर की फीजिबिलिटी स्टडी भी आरंब होगी नौथीस्ट में भी विकास यात्रा जारी रहेगी तटिय, त्वीब, पहाड़ी, हर क्षेत्र की विशेश जरूरतों के अनुसार मास्टर प्लैन बनाने की भी तैयारी है पीते दस साल में भारत में डिजिटल टिकनोलोजी में विश्व में पहचान बनाई है अब हम स्पेस, AI, क्वांटम, सेमी कंडक्टर, ग्रीन हाइडरिजन, ईवी जैसी टेकनोलोजी में भारत को अग्रणी बनते देखेंगे हम 5G नेटवर्क का विस्तार करेंगे और 6G टेकनोलोजी को विकसित करेंगे सस्टेनबल डिवेलपमेंट के बिना विकास अधूरा है इसलिए हम 2049 तक और जाक एक शेत्र में आत्म निर्वर्ता हासिल करेंगे और पेट्रोल आयात को कम करेंगे ये है भाजबा का संकल, मोदी की गैरंटी जिन्होंने इस घरीब का दर्द महसूस किया है उसकी आवशक्ताओं को समझा है और उसकी आकांगशाओं को उडान दी है और फिर भी मोदी जी कहते हैं कि ये तो बस स्ट्रेलर है आगे पूरे भारत से गरीवी हटाने की गारंटी है मोदी जी की हम विटसर भारत बनाएंगे ये है मोदी जी गारंटी शांती सुरक्षा और विकास की गारंटी मोदी जी की तो उने जिताने की गारंटी हम सब की कमल का बटन दबाएं भाजपा को जिताएं मैं आदर्ण ये प्रजान बंती जी को नम नानुरूद करता हूं कि वह आमको संभूधित करें भारतिये जनता पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष्य स्रिमान जेपी नड्डा जी राजनास्वी जी, अमिद भाई, निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ट पदाजिकारी गांद देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नववर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बोहाद विभू के साथ देश वैशाजिक्षी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिलनाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जीव और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिये जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल पर पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल पर पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल पर पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर सापित किया है ये संकल पर पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस dignity of life उसपर है हमारा फोकस quality of life उसपर है हमारा फोकस निवेश से नोकरी, निवेश से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में quantity of opportunities और quality of opportunities दोनों पर बहुत जोड दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे infrastructure निर्माण से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम start-up और global centers को बढ़ावा देकर high value services पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोर लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशक्ता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना हो ये उनके स्वास के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसदी केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निरने लिया है इन निरने सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती हैं कि बिमारी की सिती में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्वर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्वर्ग के हो चाहे उच्च मद्यम्वर्ग के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरीप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-एम सुर्य गर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेच करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथ यों बीते वर्षों में करोडों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से जॉप जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेड़ी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेड़ी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूर्ट से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी ने नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमों ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एगरिकलचर में एक बहुत बड़ा रिवोलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है PM किसान सम्मा निद्रकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती लेकर के आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सी वीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बढ़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो युरिया नेनो युरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामिक लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना ताए किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लब्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्सों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रबासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो, होईसला के पवित्र मंदिर समो हो, बाउदसल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपुडिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं यह टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिश्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिज़म वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिज़म बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरन, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रास्टक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रास्टक्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रास्टक्टर तीसरा है फिजिकल इंफ्रास्टर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्रूटर खोड़ रहे हैं उनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं आविश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो बिशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले एटसिडेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्टर डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्मियान हाइवेज पर जो समय उसको सनान के लिए चाहिए अन्यसु विधा के लिए चाहिए रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अन्यक शेत्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रास्टर पर बल दे रहे हैं इसलिए हम देश भर में हाइवे रेलवे एरवे वोटरवे उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्टर और इसलिए हम फाइव जी विस्तार कर रहे हैं स्रिक्जी पर काम कर रहे हैं और इंड़स्टी 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्टर यह उसकी बैक बॉन होती है हम इंड़स्टी 4.0 को धान में रखते हुए हमारे डिजिटल इंफ्रास्टर को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को आउनलाइन बना रहे हैं कॉमन सर्विस सेंटर्स की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC आउनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक प्लेटफर्म ONDC और टेली मेडिशन का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के इंफ्रासक्टर सोशल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा एक स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्थिक कावमस हैं, हमारे देश में अर्बनाईजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती है, हम देश में नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के एविएशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है, बारत ने वो अपने साथ, एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाई लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, ये सेक्टर, देश के छोटे शहरों में रहने वाले वुवाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा, देश के कोने कोने में, बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में, बंदे भारत के, तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत, स्लीपर, बंदे भारत, चेर, चेरकार, और बंदे भारत, मेट्रो, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुलित भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज अम्दाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब परीब पुरुनता पर पहुंच रहे है उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पस्चिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन निर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सबी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मनिर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वेहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके थे एक साल में दो हो जार जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नहीं संभावनाए बनने जा रही है सासियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉन्टेक्टिंग कॉमर्चियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होगे भारत Global Capability Centers Global Technology Centers Global Engineering Centers का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्वम है बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्तित रोडमेप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्वकी सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भामत वाली स्थीर सरकार की आवसत्ता अनेग गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समरुद्द बनाए ऐसी सरकार जो देश को बिश्षीर भारत की तरफ तेज गती से ले जाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्द है आज आपने देखा है कि भाजपा का ये संकल्प पत्र भाजपा का ये मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्व बंदु के तौर पर मानुता के कल्णान के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्में बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स, डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक, इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई की थे ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है, मद्यंबर का हक्षिनता है राश्टियत तर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोड वासियों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की महिजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वादें ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल का पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकीकत में बुनने के लिए हम ये संकल पत्र लेकर के आए हैं मैं देश वास्यों से प्रार्षना करता हूँ कि माभारती के कोटी कोटी जनों के कल्यान के लिए भारती जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष श्रिमान जेपी नडड़ा जी राजनास्वी जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ट पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैशाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याईनी की पूजा करते हैं और मा काट्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विश्चिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिये जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ अपर्टूनिटी अफ अपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांशाओं का प्रतिबीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरेशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभीयत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि ज़रा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कान से वो गरीबी में प्लापिस जाने के लिए मजबूर नहों जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाच मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते है एक घर से दो घर बन जाते है और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड़ और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीचते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने हैं इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बीन बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गांव देहाद के भी रेड़ी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथ्यों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का निर नहीं लिया है साथ्यों भारत आज विमेन लेड डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी हैं दस करोड बहनों के सहायता समूहों को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीती योजना से गाउ गाउ में बहने ड्रोन पाईलट बनेगी गाउ की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी, हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउ में हमें कोई पूस्ता नहीं था, आज हमारी पहचान पाईलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बेहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एगरिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एगरिकल्चर को इसके एक भूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार्ड के दायरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारितां से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारितां नीती लेकर के आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी, फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना ताय किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचास भी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वाज करती हैं हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपाद्वारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लो थल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौद सल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपूडिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं यह टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिस्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिस्ट वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिस्ट बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, ओटो रिक्षा वाले, टेक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारती बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंट्रस्टकर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रास्रक्चर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रास्रक्चर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रास्रक्चर सोशल इंफ्रास्रक्चर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टूट्स खोड़ रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आईश्मान आरों के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो business का truck drivers है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure develop करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको सनान के लिए चाहिए अन्य सुविधा के लिए चाहिए रेश करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारीच बारीच अन्य शेत्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बलते रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway, railway, airway, waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को ध्यान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ondc online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social physical और digital infrastructure का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्विक तामस है हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती है हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है भारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावनाई लेकर आएंगे पाइलर्ट एरलाइन क्रू ग्राउंड साप इससे जुड़ा लोजिस्टिक ट्रांस्पोर्टरेशन ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वुवाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे बंदे भारत sleeper बंदे भारत chair chair car और बंदे भारत metro इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिभ भारत की और विश्तिद भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब करीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्टिव हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दख्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पसिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्रों देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ड हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ड करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्च करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दत साल पैसे दत साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जाना जबकि पिछले ही साथ सत्रा लाग से जादा इलेक्टिक वेहिकल भी के है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेक्टर बनाए जा रहे हैं और इवेहिकल का इतना बढ़ाव होने वारा है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुरिय घर से जोड़ करके घर में भी चार्जिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बन रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाय बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्ट्रोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंडक्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंस्वरंस हब होगा कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायत कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देशा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्णन्स, डिजिटल गवर्णन्स और डेटा गवर्णन्स के लिए देश में आवश्यक, इंफ्रास्रेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्ताचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई की थे ब्रस्ताचार गरीब का हक छिनता है, मद्यंबर का हक छिनता है राष्टियत्तर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्ताचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर, चार जून के नतीजे के बाद, तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही, सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन, देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी, अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाज़े ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वासियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वासियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्रिय अद्यक्षर स्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ठ पदाजिकारी गांद देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याईनी की पूजा करते हैं और मा काट्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षीद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजनाजी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अप्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदु को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र बिख्सिद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति नारी शक्ति गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ अपर्टूनिटी अफ अपर्टूनिटी अफ दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आये इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उक बर गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समाल ना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोस देने वाली हो और एफोरेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी हरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहर पांच लाख रुपिय तक का मुक्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इस निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है इस सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्ग को आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ-साथ आज जो उसको स्कूटर, कार के, पैट्रोल, डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीते वर्षों में करोडों लोगों को एंट्रेप्रिनर बना रे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से जॉप जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इस से बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गांव देहाद के भी रेड़ी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदी पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूरत से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथ्यों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दायरे में लाने का निरे नहीं लिया है साथ्यों भारत आज विमेन लेड डेवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी हैं दस करोड बहनों के सहायता समूहों को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीदी नमो ड्रोन दीती योजना से गाओं गाओं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाओं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन में रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन टेक्नलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तावित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला ठिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाय बनाई जाएगी बहनों बेटियों के भैतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सब को सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाइरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारितां से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारितां नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बढ़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बढ़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगे फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बढ़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो युरिया नेनो युरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आउसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरव दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचास भी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरव अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़हावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वाज करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिस को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो, हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो जैसे अनेक सलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपोडिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग तूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये तूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टूरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टूरिश्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टूरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टूरिजम बढ़ता है तो होटल, रेश्टोरंट, ओटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा इको टूरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथ्यों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टर social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutes खोड़ रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आविश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो business का truck drivers है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको स्दावन के लिए चाहिए अन्यसुविधा के लिए चाहिए rest करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अनेक शेत्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बल दे रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway, railway airway waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की ज़्यादा से ज़्यादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ondc online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के इंफ्रासेक्टर social, physical और digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार और भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी, scale भी बहुत बढ़ा होगा, and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा, ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक तावमस हैं, हमारे देश में अर्बनाइजेशन को शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी, भाजपा उसे अवसर के रूपे देखती हैं, हम देश में नएने सेटलाइट टाउंस बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए अवसर बढ़ाएंगे, देश के एविएशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है, भारत ने, वो अपने साथ, एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साथ, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, इस सेक्टर, देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी, ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा, देश के कोने कोने में, बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में, बंदे भारत के, तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत, स्लीपर, बंदे भारत, चेर, चेरकार, और बंदे भारत, मेट्रो, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुली भारत की और विक्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज, अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम, जोरों से चल रहा हैं, और करीब परीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं, उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्चिम हिस्षे में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है, अब भाजपा का संकल्प है, आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन, दक्शिन भारत में एक bullet train और पूर्वी भारत में एक bullet train वैसे उत्तर दक्शिन पूरब पसिम चारो दिशाखों में एक-एक bullet train के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ड हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ड करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षन खर्च करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रीक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बड़ रहा है दस साल पैसे एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रीक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जा रहा है जबकि पिछले ही साथ सत्रा लाग से जादा इलेक्टिक वेहिकल भी के है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और ये वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीएम सुरिय घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बन रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंडक्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इन्शोरंस हब होगा कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनोमी सेंटर्स भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेकनोलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उबरेंगे और उसके लिए निस्विद रोड मैपस हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी अपर्टुनिटी लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर तलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे हैं भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती-भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूरना भहुमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समरुद्ध बनाए ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देशा है कि भाजपा का इसंकल्प पत्रा भाजपा का इसमरिफस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्यान के लिए निरंतर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्बेंच बड़े और कड़े निर्ने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म पर्फार्म ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्णन्स डिजिटल गवर्णन्स और डेटा गवर्णन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल पर लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टा चार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई की है ब्रस्टा चार गरीब का हक छिनता है मद्यंबर का हक छिनता है राष्टियत तर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टा चारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविष्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्रपर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाज़े ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल कर पत रखो मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूं 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पत्र ले करके आए हैं भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजाओं में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल पर पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अथिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपाक के संकल पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ आपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्टर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संक्रपपत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथ्यों भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशक्ता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभीयत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे सभालना ये उनके स्वास के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम इस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोस देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेट भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसदी केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिती में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्वर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्वर्ग के हो चाहे उच्च मद्यम्वर्ग के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्रत लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाएगे अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सूर्य घर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीते वर्षों में करोणों लोगों को entrepreneur बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों की संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपाने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपाने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता भी स्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूर्थ है छोटे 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 उद्योगों की जरूर्थ है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादे के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बीन बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्द की जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से ध्यान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का दिन नहीं लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे है आने वाले पाँच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समू हो को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिष्टा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मेरा आनुबह है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एस धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूनता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले कर के आएगी और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेच्रल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ क्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलॉग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो, होई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो जैसे अनेक सलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग तूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये तूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टूरिज्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास और विदेशी टूरिश्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टूरिज्ट वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार पैदा करता है टूरिज्ट बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, आटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा इको टूरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होम स्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होम स्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टक्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टक्टर तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टक्टर सोशल इंफ्रस्टक्टर के लिए हम नए नए एजुकेशन इंस्ट्टूट्स खोड़ रहे हैं युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं आविशमान आरो के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले एक्सिलेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रासेक्टर करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्म्यान हाइवेज पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए अन्य सुविधा के लिए चाहिए रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अन्य शेत्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रासेक्टर पर बल दे रहे दूसरा है फिजिकल इंफ्रासेक्टर इसलिए हम देश भर में हाइवे रेलवे एरवे वोटरवे उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रासेक्टर और इसलिए हम फाइवजी विस्तार कर रहे हैं सिख्जी पर काम कर रहे हैं और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रासेक्टर यह उसकी बैकबॉन होती है हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रखते हुए हमारे डिजिटल इंफ्रासेक्टर को तयार कर रहे है हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन ब खरीदी करते हैं उसके लिए एक प्लेटफर्म ओएंडिसी और टेली मेडिसिन का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के इंफ्रास्रेक्चर सोशल फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुति से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी स्केल भी बहुत बढ़ा होगा एड़ स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक तामस है हमारे देश में अर्बनाजेशन को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूप पर देखती है हम देश में नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाई लेकर आएंगे पाइलर्ट एरलाइन क्रू ग्राउंड साप इससे जुड़ा लोजिस्टिक ट्रांस्पोर्टरशन ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चेर कार और बंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलित भारत की और विक्तित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब परीब पुरुनता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पसिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओईल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्च करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जार है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रिक वहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासकर बनाए जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पी-म सुर्य घर से जोड़ करके गर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, electronic हब होगा, automobile हब होगा, semiconductor हब होगा, innovation हब होगा, legal insurance हब होगा, contracting commercial हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े बड़े economy centers भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स, ग्लोबल टेक्नोलोजी सेंटर्स, ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्विद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर तलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दूनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्थिक रुप से भी समुरुद्ध बनाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफस्तो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स, डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल पले करके आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समचती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये थे ब्रस्टाचार गरीब का हक चिनता है, मद्यमबर का हक चिनता है राष्टियत सर पर होने वाले, हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की महजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे ये नया भारत रखताज पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हो है इसलिए इस संकल्पपत रखो मोदी की गारंटी के रुपे देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्पपत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ट पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बहाद विभू के साथ देश बैशाजिक्खी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छटे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुझावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षीद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश समासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्स में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपाक के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्सों में भाजपाने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपाने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र बिख्सित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में quantity of opportunities और quality of opportunities दोनों पर बहुत जोड दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे infrastructure निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम start-up और global centers को बढ़ावा देकर high value services पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संक्रप्पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशक्ता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उतको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरेशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जड़ा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे समालना ये उनके स्वास के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर नहों हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी हम इस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोस देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निरने लिया है इन निरने सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्र्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुंचाए हैं अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेच करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीते वर्षों में करोणों लोगों को entrepreneur बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपाने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोगों की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपाने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाओ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादे के बाद पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजनाने बहुत बड़ी भूमी का निवाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्टी जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाई दी है दिव्यांग साथियों को पी एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूरत से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पाँच वर्ष नारी शक्ती की नई भागिदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी सिख्षा स्वास्त रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टेव अगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मेरा अनुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे सात्यों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार्ड के दायरे में हमारे पशुपालत भाई बेहनों को हमारे मच्वारे भाई बेहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से सम्रुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बढ़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बढ़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएगे हमारे मचली पालक साथ्यों को सीवीड की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोट्सान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी प्रोट्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़हावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्कियों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेंगी प्रयास करेंगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपाद्वारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लो थल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौद सल हो जैसे अनेग थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं यह टूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टूरिजम डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टूरिस्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टूरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टूरिजम बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टेक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा, इको टूरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंट्रस्टकर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टक्चर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टक्चर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टक्चर सोशल इंफ्रस्टक्चर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टूट्स खोड़ रहे हैं कि युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं आउश्मान आरों के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेज का ट्रक ड्राइवर्स हैं उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले एक्सिलेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्ट्रेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्म्यान हाइवेज पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए अन्यसु विधा के लिए चाहिए रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारीज बारीज अन्यक्ष्यत् कर отп के हम सोचल इंफ्रास्ट्रेक्टर पर बलते रहे हैं दूसरा है इसलिए हम देश भर में तो आधू bowls उनको अधूनिक बना रहे हैं तीसरा है डीजिटल इंफ्रास्रक्ट्ट्रेज और इसलिए हम हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं और Industry 4.0 के लिए Digital Infrastructure यह उसकी बैकबॉन होती है हम Industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे Digital Infrastructure को तयार कर रहे है हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं Common Service Centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC ओनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक प्लेटफर्म ONDC और Telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के इंफ्रास्रेक्टर सोशल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमुक एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा एक स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्थिक कावमस है हमारे देश में अर्बनाईजेशन को, शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूप में देखती है हम देश में नएने सेटलाइट टाउंस बढ़ाएंगे जो देश के विकास का ग्रोट सेंटर बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अपी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओडर दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ एमप्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाई लेकर आएंगे पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे है साथियों, भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चेर, चेरकार और बंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिष भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अम्दाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब परीब पुरुनता पर पहुंच रहे है उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पस्चिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सबी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी यह हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इस से देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोज़गार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक विएकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक विएकल विके थे एक साल में दो हजार जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक विके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉन्ट्रेक्टिंग कॉमर्चियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकॉनोमी सेंडर्स भारत में होगे भारत ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेखनलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग् सेंटर्स का पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निश्कित रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कल्पना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्वित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफस्तो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्याण के लिए निरंतर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निर्ने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मस्तर पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्ननस, डिजिटल गवर्ननस और डेटा गवर्ननस के लिए देश में आवश्यक्त, इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देश हित में उतना ही आवश्यक्त समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक छिनता है, मद्यंबर का हक छिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं, अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाजे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वासियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूं 144 करोर देश वासियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए हैं भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी जान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नववर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्र भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल दाहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजाओं में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्स में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनांदन के अथिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सिद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ती, नारी शक्ती, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस, डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, निवेज से नोकरी, निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में, क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोड दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथ्यों भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीज करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बाहर आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जड़ा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वास के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कान से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी बरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्ने लिया है इन निर्ने सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिती में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाची सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-म सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ-साथ आज जो उसको स्कूटर, कार के पैट्रोल, डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों, बीते वर्षों में करोडों लोगों को entrepreneur बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल पलिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता विश्वात है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जाजी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बड़ बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेड़ी पट्री छेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदी पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुट से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का दिन नहीं लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागिदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दीए नमों ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते से गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलर्ट की बन गई है हम ड्रोन पाइलर्ट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिष्टा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबह है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक भूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला ठिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भैतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल लेने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनॉमिक लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचास भी जन्मजन्ती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वाज करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपाद्वारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल्ड हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लो थल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौद सल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक online competition भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टूरिजम के destination की ranking कर रहे हैं यह tourism destination की ranking जो हो रही है इसके आधार पर अच्छे tourist destination का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए development के लिए और विदेशी tourist को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है tourism वो sector है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है tourism बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होम स्टे के जो अउसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होम स्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथ्यों, 21 सदी के भारत की बनियाद, भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टर्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्रक्टर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्रक्टर social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutions खोल रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आविश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेश का truck drivers हैं उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए अन्यसुविदा के लिए चाहिए रेस करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अनेक शेत्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बलते रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway, railway, airway, waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक platform ONDC और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social, physical और digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमुक एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक कावमस हैं हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रुप में देखती है हम देश में नएने satellite towns बनाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए अउसर बनाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओडर दिया हुआ है भारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे pilot, airline crew, ground shop इससे जुड़ा logistic, transportation ऐसे अने एक sector में नए आउसर क्रेट किये होगे इस sector देश के छोटे शहरों में रहने वाले विमाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे बंदे भारत sleeper बंदे भारत chair chair car और बंदे भारत metro इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुली भारत की और विक्सित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं और करीब करीब पुर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्तिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिर पूरब पसिम चारों दिशाओं में एक एक बुलर्ट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिरभरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंट सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिरभर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायोफियल हो, सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी यह हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वेहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके थे एक साल में दो हो जारा है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और ज़रूरी इंफ्रासकर बनाए जा रहे हैं और इए वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़कर के घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नहीं संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिज हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंशॉरंस हब होगा कांट्रेक्टिंग कॉमर्टिल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होगे भारत ग्लोबल capability centers, ग्लोबल technology centers, ग्लोबल engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्वित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्थिक रुप से भी समुरुद्ध बनाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफस्तो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्यान के लिए मिरंतर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निर्ने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मस्तर पर चलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स, डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक चिनता है, मद्यंबर का हक चिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविष्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लांट पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वास्यों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकट लगाने वादे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वासियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वासियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्षा स्रिमान जेपी नड़ा जी राजनास्वीं जी अमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ट पदादिकारी गांद देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बोहाग विभू के साथ देश वैशाजिक्खी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याईनी की पूजा करते हैं और मा काट्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में थे लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखो ऐसे सक्रिय नागरी अभिनांदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ आपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम भाए है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आये इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरेशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे समाल ना ये उनके स्वास के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रो पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इस सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजूर को आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजूर के चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यमबर के हो चाहे उच्च मद्यमबर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाची सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्ज सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्रप लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साफ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त बेख अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीचते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफलसा को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल पलिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोगों की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया और मुझे पक्ता भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीदी नमों ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउँ में हमें कोई पूच्टा नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिष्टा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बेहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेकनलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बड़ा है आगे भी बड़ेगा कमाई भी बड़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बड़ा रिवोलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापीद हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के बहतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूनता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सब को ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोर किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बड़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्द पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगे फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेजिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथ्यों को सीवीड की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेच्रल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवर्शनरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समरुद्धी केंदरों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लख्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्सों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती हैं हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे बेश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो, हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो जैसे अनेक ठलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं यह टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, ओटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टेक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टेक्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टेक्टर तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टेक्टर सोशल इंफ्रस्टेक्टर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टूट्स खोड़ रहे हैं युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं, आविशमान आरो के मंदिर गामों में बना रहे हैं, इतना ही नहीं, हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं, उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एक्सिलेंट कम हो, इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास् कोफर के दर्मियान हाइवेज पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए, अन्यसु विधा के लिए चाहिए, रेस्ट करना हो, तो उसको मिले, तो ऐसे बारिक बारिक अन्यक शेत्रों को ढूंड करके, हम सोशल इंफ्रास्टर्चर पर बल दे रहे हैं, दूसरा है, फिजिकल इंफ्रास्टर्चर, इसलिए हम देश भर में, हाइवे, रेलवे, एरवे, वोटरवे, उनको आधुनिक बना रहे हैं, तीसरा है, डिजिटल इंफ्रास्टर्चर, और इसलिए हम फाइवजी विस्तार कर रहे हैं, शिक्जी पर काम कर रहे हैं, और इंडिस्ट्री फोर कोन होती है, हम इंडिस्ट्री फोर पॉइंट ओ को धान में रखते हुए, हमारे डिजिटल इंफ्रास्टर्चर को तयार कर रहे हैं, हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स की संख्या बढ़ा रहे हैं, ओनलाइन जो इन तीनों तरह के इंफ्रास्टर्चर, सोशल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से, पुरानी सोच से अलग, गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा, एन स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा, कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा, ये भाजपा की सरवोच्च प्रास्फिक तामस हैं, हमारे देश में, अर्बनाइजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी, भाजपा उसे आउसर के रूप पर देखती है, हम देश में, नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे, देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है, भारत ने, वो अपने साथ, एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साथ, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अनेक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, इस सेक्टर, देश के छोटे शहरों में रहने वाले उवाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा, देश के कोने कोने में, बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में, बंदे भारत के, तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत, स्लीपर, बंदे भारत, चेर, चेरकार, और बंदे भारत, मेट्रो, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुली भारत की और विक्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं, और करीब करीब पुर्णता पर पहुँच रहे हैं, उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्टिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है, अब भाज़पा का संकल्प है, आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन, दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन, और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन, वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पसिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायोफियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन दिर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुर्ष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दज साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल विके थे एक साल में दो हजार जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल विके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और ये वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पी-म सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्जिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है सासियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंशॉरंस हब होगा कॉन्ट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनमी सेंटर्स भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेकनलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्वम है बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी शात्यों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्वकी स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्थिक रुप से भी समरुद्ध बनाए ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्द है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्यान के लिए निरन सर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वेंच बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल पले करके आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है मद्यमबर का हक्षिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे है ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वरसों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्रपर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल का पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पत्र ले करके आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष स्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी हमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपत्रित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैशासिक्षी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षीद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ कारी है मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ अपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांशाओं का प्रतिबीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभीएत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहर पांच लाख रुपिय तक का मुक्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे 70 वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि 70 वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा 70 साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरित्न जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरीब परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-म सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोन लोग इस पर रिजिस्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथ यो बीते वर्षों में करोडों लोगों को entrepreneur बनाने का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाज पाने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाज पाने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेहडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निबाई है एक बड़ बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेहडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूर्ट से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमों ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेकनोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं ऐग्रिकल्चर मैं एक बहुत बढ़ा रिवुलूशन टेकनोलोजिक डिवन एग्रीकल्चर को इसके एक धुरा के रुपे यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तावित हो जाएगे, वो धुरा भी बनेगे, उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी, बेहनों बेटियों के बहतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए, अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे, साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं, इसलिए खेती हो, पशुपालन हो, फिसरीज हो, सब को सबसक्त कर रहे हैं, ये भाजपा ही हैं, जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को, हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा हैं, पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा, सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा, राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी, और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं, देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बढ़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी, कुछ महने पहले ही, दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है, भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए, हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं, इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा, हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे, भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी, फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे, हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोट्सान दिया जाएगा, धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती, नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा, भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है, नेनो यूरिया, नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा, भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है, भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है, इससे वेल्व एडिशन होगा, किसान का फाइदा बढ़ेगा, रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे, ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स, रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे, साथियों, देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए, हमने जन जातिय गव्रोव दिवस मनाना ताइक किया है, अगले वर्ष, दोहजार पतीस में, बगवान बिर्सा मुंडा की, एक सो पचास भी जनम जनती है, इसे राष्टिय स्तर पर मनाये जाएगा, जन जातिय गव्रोव अभ्यान को, राष्ट भर में गती दी जाएगी, बाजपा, जन जातिय विरासत पर, अनुसंधान को भी पोट्साहित करेगी, डिजिटल जन जातिय कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी, वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स, और स्वयम सहायता समों को भी, बढ़ावा दिया जाएगा, साथ्सों से ज़्यादा, एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी, जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा, साथ्यों, भाजपा, विकास भी, और विरासत भी, उस मंत्र में भी स्वास करती हैं, हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे, दुनिया की सबसे पुरानी भाषा, तमील की इस देश का गवरव है, हमारा गवरव है, तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए, भाजपां हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी, प्रयास करेगी, हमारे देश में तुरिजम का जो पोटेंशन है, उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है, भाजपाद्वारा, विश्व प्रवासी, ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा, और इस विरासत को हम वर्ल्ड हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे, जैसे नालंदा हो, लोथल हो, हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बाउद सल हो, जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा, अभी एक उनलाइन कॉंपुडिशन भी चल रहा है, जिसमें देश के लोग टूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं, ये टूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है, इसके आधार पर अच्छे टूरिज्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे, उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकर्षित करे उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेश्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंट्रस्टकर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रास्रक्चर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रास्रक्चर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रास्रक्चर Social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutes खोड़ रहे हैं Universities बनवा रहे हैं Medical College बनवा रहे हैं आउशमान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको सनान के लिए चाहिए अन्यसु विदा के लिए चाहिए रेस करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अनेक शित्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बल दे रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway, railway, airway, waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं परकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ondc ओनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social, physical और digital infrastructure का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमुक एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा यह भाजपा की सरवोच्च प्रास्थिक तामस हैं हमारे देश में अर्बनाजेशन को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती हैं हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे ये सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाउं के लिए भी ड्रीम सेंटर बने जा रहे है ताथिओं भाजपा देश के कोने कोने में वंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में वंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे वंदे भारत स्लीपर, वंदे भारत चैर चेरकार और बंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिक भारत की और विश्चित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं और करीब परीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिव हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पस्चिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा साथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन निर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सुरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हजार जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल बिके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पी-म सुरिय घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, इलेक्ट्रोनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंस्वरंस हब होगा, कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर तरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित बैंक बड़े और कड़े निर्णे लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स, डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक्त, इंफ्रास्रेक्टर और इकोसिस्टिम तयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक्त तमच्ति है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्ताचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये थे ब्रस्ताचार गरीब का हक छिनता है, मद्यंबर का हक छिनता है राष्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्ताचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्रपर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल का पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष स्रिमान जेपी नड़्डा जी राजना स्वीं जी हमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी गांद देश के कौने कौने में उपत्रित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्खी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षीद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदु को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र बिक्सिद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति नारी शक्ति गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ अपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्माण से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरेशन बढ़िया हो गया होगा सारे पेरामेटर कभीयत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जा है इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसदी केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहर पांच लाख रुपिय तक का मुक्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे 70 वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि 70 वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा 70 साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरित्त जानकारिया राज़्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य गर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथ यों बीते वर्षों में करोडों लोगों को entrepreneur बना रे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जाजी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री छेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदी पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से ध्यान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी ने नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का निरे नहीं लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पाँच वर्ष नारी शक्ती की नई भागिदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दी है नमो ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नहीं पूरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेकनोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बड़ा है आगे भी बढ़ेगा पमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एकरि कल्चर में एक बहुत बड़ा रिवोलुश्न टेकनोलोजिक ड्रिवन एकरिकल्चर को इसके एक धुरा के रुप्य यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तावित हो जाएगे, वो धुरा भी बनेगे, उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी, बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए, अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे, साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं, इसलिए खेती हो, पशुपालन हो, फिसरीज हो, सब को सबसक्त कर रहे हैं, ये भाजपा ही है, जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को, हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है, पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा, सहकारितां से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा, राष्टिय सहकारितां नीती ले करके आएगी, और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं, देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बढ़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी, कुछ मेहने पहले ही, दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है, भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए, हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं, इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा, हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे, भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगे, फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे, हमारे मचली पालक साथियों को सीवीड की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा, धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा, भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है, नेनो यूरिया, नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा, भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है, भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है, इससे वेल्व एडिशन होगा, किसान का फाइदा बढ़ेगा, रोजगार के नए आउसर भी बढ़ेंगे, ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स, रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे, साथियों, देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए, हमने जन जातिय गव्रोव दिवस मनाना ताइक किया है, अगले वर्ष, दोहजार पतीस में, बगवान बिर्सा मुंडा की, एक सो पचास भी जनम जनती है, इसे राष्टिय स्तर पर मनाये जाएगा, जन जातिय गव्रोव अभ्यान को, राष्ट भर में गती दी जाएगी, बाजपा, जन जातिय विरासत पर, अनुसंधान को भी पोट्साहित करेगी, डिजिटल जन जातिय कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी, वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स, और स्वयम सहायता समों को भी, बढ़ावा दिया जाएगा, साथ्सों से ज़्यादा, एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी, जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा, साथ्यों, भाजपा, विकास भी, और विरासत भी, उस मंत्र में विस्वास करती हैं, हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे, दुनिया की सबसे पुरानी भाषा, तमील की इस देश का गवरव है, हमारा गवरव है, तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए, भाजपां हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी, प्रयास करेगी, हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है, उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है, भाजपाद्वारा, विश्व प्रवासी, ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा, और इस विरासत को हम वर्ल्ड हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे, जैसे नालंदा हो, लो थल हो, हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो, जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा, अभी एक उनलाइन कॉंपुडिशन भी चल रहा है, जिसमें देश के लोग तूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं, ये तूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है, इसके आधार पर अच्छे तूरिज्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे, उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकर्षित करे उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है तुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेश्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी, इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सधी के भारत की बनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्रक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रसक्टर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रसक्टर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रसक्टर social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutes खोड़ रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आविश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेश का truck drivers है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको सनान के लिए चाहिए अन्य सुविधा के लिए चाहिए रेश करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिज बारिज अन्य शेत्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बलते रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा हैं ondc online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के इंफ्रास्रेक्टर सोशल फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुति से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्थिक कावमस है हमारे देश में अर्बनाईजेशन को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती है हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए आउसर बनाएंगे देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अब ही देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साथ, इससे जुड़ा logistic, transportation ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों, भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मॉडिल चला करेंगे बंदे भारत sleeper, बंदे भारत chair, chair car और बंदे भारत metro इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे। उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिक भारत की और विश्तित भारत के दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं और करीब करीब पूर्णता पर पहुँच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिर पूरव पसिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंज सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायोफियल हो सबी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल विके थे एक साल में दो हजार जब कि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल विके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और ये वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टर्निज हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंडक्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनोमी सेंटर्स भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेकनोलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कल्पना भी नहीं की होगी साथियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुए है युद्व की स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भामत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेग गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाएं ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्र भाजपा का इस मरिफस्तो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्यान के लिए निरंतर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित बैंक बड़े और कड़े निर्णे लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स, डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक, इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है, मद्यंबर का हक्षिनता है राष्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविष्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लांट पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वास्यों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकट लगाने वादे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वासियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वासियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्षा स्रिमान जेपी नड़ा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ट पदादिकारी गांद देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बहाग विभू के साथ देश बैशाजिक्खी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याईनी की पूजा करते हैं और मा काट्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जेनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजनाजी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में थे लाखो लोगों ने भारतिय जनताप पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारती युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथ्यों भाजपा सरकार जे पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बाहर आए इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समाल ना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कान से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनों के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सित्वी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्टा होता है अगर वो elek Hackable करता है तो उस से उसकी charging विवस्ता भी उसको मुप्त में available हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीते वर्षों में करोडों लोगों को entrepreneur बना रे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इस से बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जाजी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री छेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही है मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्द की जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाउव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्विक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्टिर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूरत से ज्ञान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी ने नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेड डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्स नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे है आने वाले पाँच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्स में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीदिए नमो ड्रोन दीदि योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नहीं पूरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मेरा आनुबह है हमारी माताएं बहनें उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक भूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला ठिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सवक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाइरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती लेकर के आएगी और ये बहुत बड़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले है देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धरती मा की रक्षा के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आउसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचास भी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वाज करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाषपा हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाषपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिस्ट को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लोथल हो होई सला के पवित्र मंदिर समो हो बहुत सल हो जैसे अनेक सलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपुडिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग तुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये तुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिश्टों को भी आकर्षित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिज़म वो सक्तर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिज़म बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरन, ओटो रिक्षा वाले, टेक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, इको टुरिज़म के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार, होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रास्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रास्रक्टर, दूसरा है डिजिटल इंफ्रास्रक्टर, तीसरा है फिजिकल इंफ्रास्रक्टर सोशल इंफ्रास्रक्टर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टूटर खोल रहे हैं युनिवर्सिटीज बनवा रहे हैं, मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं आविश्मान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं, हमारे जो बिशेश का ट्रक ड्राइवर्स है उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एक्सिडेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्रक्टर डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्मियान हाइवेज पर जो समय उसको सिनान के लिए चाहिए, अन्यसुविधा के लिए चाहिए, रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अन्यक शेत्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रास्रक्टर पर बल दे रहे हैं दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्रक्टर इसलिए हम देश भर में हाइवे, रेलवे, एरवे, बोर्टर वे उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्रक्टर इसलिए हम फाइवजी विस्तार कर रहे हैं स्रिक्जी पर काम कर रहे हैं और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्रक्टर इसलिए उसकी बैकबॉन होती है हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रखते हुए हमारे डिजिटल इंफ्रास्रक्टर को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को आउनलाइन बना रहे हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स की संख्या बढ़ा रहे हैं, ONDC, आउनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं, उसके लिए एक प्लेटफर्म ONDC और टेली मेडिशिन का विस्तार कर रहे हैं। इन तीनों तरह के इंफ्रासक्यर, सोशल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग, गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा, एन स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा। ये भाजपा की सरवोच्च प्रास्थिक तामस हैं। हमारे देश में अर्बनाईजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी। भाजपा उसे आउसर के रुपे देखती है। हम देश में नएने सेटलाइट टाउंस बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे। देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है। अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है, भारत ने। वो अपने साथ, एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाई लेकर आएंगे। पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साथ, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे। इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले उवाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं। साथियों, भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी। देश में बंदे भारत के तीन मोडल चला करेंगे। बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चेर, चेरकार और बंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे। उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं। आधुली भारत की और विक्सित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं। और करीब करीब पुर्णता पर पहुँच रहे हैं। उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्चिब हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है। अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिर पूरब पस्षिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के काम आधुनिक्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथ्यों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन निर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस, ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन निर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायोफियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुर्ष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्ट्रीक वेहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके थे एक साल में दो हो जारा है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वेहिकल बिके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और इए वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बन रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाय बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, इलेक्ट्रोनिग हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंस्वरंस हब होगा, कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर तलपना भी नहीं की होगी साथियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समुरुद्ध बनाए ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मरिफस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्याण के लिए मिरंतर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित बैंक बड़े और कड़े निने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म परफार्म ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक तमच्ति है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक छिनता है मद्यंबर का हक छिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांत्यों मैंने लाल के ले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्षों के लिए भारत के भविष्य को तैय करने वाला ये उत्तम से उत्तम औसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्षन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाज़े ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल कर पत रखो मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूं 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पत्र लेकर के आए हैं भारतिय जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजना स्वीं जी अमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ट पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नववर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्र भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सब को सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपा ने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस, डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस, निवेज से नोकरी पर भी है, इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ अपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशक्ता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे 70 वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सित्वी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्ग को आयूश्मान योजना के दाइरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी सांथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्रत लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथ यो बीते वर्षों में करोणों लोगों को entrepreneur बनाने का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपाने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपाने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाओ युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बाद पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्टी जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदी पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से ध्यान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे है आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागिदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दी है नमो ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट के नहाते पूरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन में रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवोलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धुरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाय बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्प के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको ससक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मचवारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेजिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथ्यों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेच्रल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्शनरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड़ दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लान्ट्स रूरल एकोनामिक लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिये समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिये गवरल दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जन्म जन्ती है इसे राष्टिये सर पर मनाये जाएगा जन जातिये गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिये विरासत पर अनुसंधान को भी पोथाहिद करेगी डिजिटल जन्यातिये स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्मार के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्कियों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पुरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्मार करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाषा भाषा हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में तुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाषा पादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल्ड हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लोथल हो होई सला के पवित्र मंदिर समो हो बहुत सल हो जैसे अनेक सलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग टूरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं ये टूरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसके आधार पर अच्छे टूरिज़ डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टूरिस्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टूरिज़म वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टूरिज़म बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फायदा होता है भाजपा इको टूरिज़म के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होम स्टे के जो अवसर बनेंगे उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होम स्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत की बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टर्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है सोशल इंफ्रस्टर्टर दूसरा है डिजिटल इंफ्रस्टर्टर तीसरा है फिजिकल इंफ्रस्टर्टर social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutions खोल रहे हैं universities बनवा रहे हैं medical college बनवा रहे हैं आविश्मान आरोग के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं हमारे जो विशेश का truck drivers है उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले accident कम हो इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं ताकि driver सफर के दर्मयान highway पर जो समय उसको सनान के लिए चाहिए अन्यसुविदा के लिए चाहिए रेस करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक बारिक अनेक शेत्रों को ढूंड करके हम social infrastructure पर बलते रहे हैं दूसरा है physical infrastructure इसलिए हम देश भर में highway, railway, airway, waterway उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है digital infrastructure और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं 6G पर काम कर रहे हैं और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है हम industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ondc online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के infrastructure social, physical और digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी scale भी बहुत बढ़ा होगा and scale और speed इतना बढ़ेगा कि उससे scope भी बढ़ जाएगा यह भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक कामस है हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूप देखती है हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे जो देश के विकास का growth center बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है बारत ने वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावना ये लेकर आएंगे pilot airline crew ground shop इससे जुड़ा logistic transportation ऐसे अने एक sector में नए आउसर create किये होगे इस sector देश के छोटे शहरों में रहने वाली वुवाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे है साथियों भाजपा देश के कोने कोने में वंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में वंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे वंदे भारत स्लीपर वंदे भारत चेर चेरकार और वंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुली भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं और करीब परीब पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्तिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भायजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पसिम चारों दिशाओं में एक एक बुलर्ट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मनिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनोल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सबी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मनिर भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संध्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल विके थे एक साल में दो हजार जब कि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल विके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं और ये वेहिकल का इतना बढ़ाव होने वारा है तो मैंने घर में भी जैसे पीएम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्ट्रोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंडक्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉन्ट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े एक्वनमी सेंटर भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर ग्लोबल टेकनलोजी सेंटर ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे बिश्मम है बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निश्कित रोड मैपस हम आगे बढेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायत कलपना भी नहीं की होगी जात्यों आज विश्व में अनिस्ट्ता के बादल चाये हुई है युद्व की स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन खेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मिक्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भामत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेग गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्र भाजपा का इस मनिफस्तो आइसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स, डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक छिनता है, मद्यमबर का हक छिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविष्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है भाजपा के संकल्प पत्रपर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वास्यों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुखव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाले ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वाशियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 147 करोर देश वाशियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष श्रिमान जेपी नड्डा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी जान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बोहाग विभू के साथ देश बैशाजिक्खी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाड़ू में नव वर्ष पुथांडू सबको सुपकामरनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याईनी की पूजा करते हैं और मा काट्याईनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विक्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिननदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिननदन के अथिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सिद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस, डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है, हमारा फोकस, निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में, क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने, कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान से, बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम, स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर, हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में, युवा भारत की, युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने, पिछले दस वर्ष में, पचीस करोड लोगों को, गरीबी से बाहर निकाल कर, हमने सिद्ध किया है, कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं, लेकिन काम बहार रुपता नहीं है, जो लोग गरीबी से बहार आएं, इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है, नहीं तो कभी-कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उतको बार गरीबी में धकेल देती है, हम जानते हैं कि अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा, सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे, फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जड़ा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समाल ना, ये उनके स्वास के लिए कहते हैं, वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है, उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती हैं, ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लातापिस जाने के लिए मजबूर ना हो जाए, इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है, मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी, हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो, और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो, यानि पेड़ भी भी अरे, मन भी भरे और जेब भी भरा रहे, मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी, इतना ही नहीं, इन दवाईयों के जन आउसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे, मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा, मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है, इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है, आज जो बुजुर्ग हैं, उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिती में इलाज का खर्च कैसे आएगी, और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है, अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि इस सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा, सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग, चाहे वो गरीब हो, चाहे मद्यम्बर के हो, चाहे उच्च मद्यम्बर के हो, ये एक नया दायरा होगा, जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी, साथियों, भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक्के घर बना कर दिये हैं, अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं, क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं, एक घर से दो घर बन जाते हैं, और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती हैं, तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए, हम तीन करोड और घर बनाने का संक्र्प लेकर के आगे बढ़ेंगे, अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए है लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख रुपिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख रुपिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पटरी ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ति मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निबाई है एक बड़ बड़ा रिवोलुशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पटरी ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्टी जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पटरी वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रूर्ट से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमों ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे खेह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते से गाउं में हमें कोई पूष्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलट की नाते पुरे गाउं में एक प्रतिष्टा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्मिलोजी भी सीख रही है और इससे उन उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवॉलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रुप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भैतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती लेकर के आएगी और ये बहुत बढ़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल लेने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएंगे हमारे मचली पालक साथियों को सी वीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सफलता मिली है नेनो युरिया नेनो युरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे ये फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनॉमिक लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पटीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनम जनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथियों भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंत्र में भी स्वास करती हैं हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्मान करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाषा पां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में तुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाषा पादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिस को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लोथल हो खौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौदसल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक online competition भी चल रहा है जिसमें देश के लोग तुरिजम के destination की ranking कर रहे हैं यह तुरिजम destination की ranking जो हो रही है इसके आधार पर अच्छे tourist destination का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सर्वांगिन विकास के लिए development के लिए और विदेशी tourist को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है तुरिजम वो sector है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है तुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होम स्टे के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार, होम स्टे के लिए, महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद, भाजपा, तीन तरह के इंट्रास्टकर से, मजबूत करने जा रही है पहला है, सोशल इंट्रास्टकर, दूसरा है, डिजिटल इंट्रास्टकर, तीसरा है, फिजिकल इंट्रास्टकर सोशल इंट्रास्टकर के लिए हम नए नए एजुकेशनल इंस्ट्टुटूट्स खोल रहे हैं, युनिवर्स्टिज बनवा रहे हैं, मेडिकल कॉलेज बनवा रहे हैं, आविशमान आरोग के मंदिर गावों में बना रहे हैं, इतना ही नहीं, हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं, उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एक्सिलेंट कम हो, इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्ट्रेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं, ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्मयान हाइवेज पर, जो सम मैं उसको सिदान के लिए चाहिए, अन्य सुविधा के लिए चाहिए, रेस्ट करना हो, तो उसको मिले, तो ऐसे बारिक बारिक अन्य शेत्रों को ढूंड करके, हम सोशल इंफ्रास्टर पर बल दे रहे हैं, दूसरा है, फिजिकल इंफ्रास्टर, इसलिए हम देश भर में, हाइवे, रेलवे, एरवे, वोटरवे, उनको आधुनिक बना रहे हैं, तीसरा है, डिजिटल इंफ्रास्टर है, और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं, और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्टर, यह उसकी बैकबॉन होती है, हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान में रखते हुए हमारे डिजिटल इंफ्रास्टर को तयार कर रहे हैं, हम सरकार की ज़्यादा से ज़्यादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं, कॉमन सर्विस सेंटर्स की संख्या बढ़ा रहे हैं, ओएंडिसी, ओनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं, उसके लिए एक प्लेटफर्म ओएंडिसी और टेली मेडिशिन का विस्तार कर रहे हैं, इन तीनों तरह के इंफ्रासक्र, सोशल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से, पुरानी सोच से अलग, गती भी तेज होगी, स्केल भी बहुत बढ़ा होगा, एन स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा, ये भाजपा की सरवोच्च प्रास्विक कामस हैं, हमारे देश में, अर्बनाईजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी, भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती है, हम देश में नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे, रोजगार के नए आउसर बनाएंगे, देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओडर दिया हुआ है, भारत ने, वो अपने साथ, एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावना ये लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप, इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाउं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे है, कोने में वंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में वंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे, वंदे भारत स्लीपर, वंदे भारत चेर, चेरकार और वंदे भारत मेट्रो, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार ते एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिक भारत की और विश्चित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अमदबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं और करीब करीब पुरुनता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार ते बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिर भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिर पूरव पस्चिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्र है देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस एक्टर हो एडिबल ओइल हो एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्च करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन निर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायोफियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जार रहा है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेक्र बनाए जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुरिय घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इसे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा, इलेक्ट्रोनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंस्वरंस हब होगा, कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कल्पना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहें भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्वित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फित रुप से भी समुरुद्ध बनाए ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्द्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्में बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स, डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक्त, इंफ्रास्रेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक्त समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है, मद्यमबर का हक्षिनता है राश्टियत सर पर होने वाले, हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्ष कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मेंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन, देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एंबिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान के सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी टाकर लगाने वादे हैं ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल पर पत्र को मोदी की गारंटी के रुपे देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पर पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ठ पदाजिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुझावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्स में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर सापित किया है ये संकल्प पत्र बिख्सीद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी-कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लाट वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोस देने वाली हो और एफोरेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी हरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसद्री केंद्रों का सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग हैं उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिती में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाक रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड पक के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संकर्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेच करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रॉल डिजल का खर्टा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबर हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीते वर्षों में करोणों लोगों को entrepreneur बनाने का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक छंकल पलिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोगों की सीमा 10 लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर 20 लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता भी स्वास है कि इंड़स्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूर्थ है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंड़स्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिख्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीदे नमों ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्चा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला ठिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्ड सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्ड पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाएजाएगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वैल्यू एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरव दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचास भी जनम जनती है इसे राष्टिय स्तर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरव अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों, भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंत्र में विस्वास करती है हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है, तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी, प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा, विश्व प्रवासी, ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लो थल हो, हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो, जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक online competition भी चल रहा है, जिसमें देश के लोग, टुरिजम के destination की ranking कर रहे हैं यह टुरिजम destination की ranking जो हो रही है, इसकी आधार पर अच्छे tourist destination का, जो पसंद लोग करेंगे, उनको सिलेक करके, उनके सरवांगिन विकास के लिए, development के लिए और विदेशी touristों को भी आकरशित करें उस रूप में, लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है tourism वो सक्टर है, जो सबसे कम निवेश में, सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है tourism बढ़ता है, तो hotel, restaurant, auto rickshaw वाले, taxi वाले, सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, eco-tourism के नए centers भी बनाएगी, इससे home stay के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे tribal परिवारों को होगा भाजपा सरकार, home stay के लिए, महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद, भाजपा तीन तरह के infrastructure से मजबूत करने जा रही है पहला है social infrastructure, दूसरा है digital infrastructure, तीसरा है physical infrastructure social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutions खोल रहे हैं, universities बनवा रहे हैं, medical college बनवा रहे हैं, आविशमान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं, इतना ही नहीं, हमारे जो business का truck drivers हैं, उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले, accident कम हो, इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं, ताकि driver सफर के दर्मियान highway पर, जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए, अन्य सुविधा के लिए चाहिए, रेश करना हो, तो उसको मिले, तो ऐसे बारिक बारिक अन्य श्यत्रों को ढूंड करके, हम social infrastructure पर बल दे रहे हैं, दूसरा है, physical infrastructure, इसलिए हम देश भर में, highway, railway, airway, waterway, उनको आधुनिक बना रहे हैं, तीसरा है, digital infrastructure, और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं, और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है, हम industry 4.0 को धान में रखते हुए, हमारे digital infrastructure को त्यार कर रहे हैं, हम सरकार की ज़्यादा से ज़्यादा सेवाओं को online बना रहे हैं, common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं, ONDC, online जो लोग खरीदी करते हैं, उसके लिए एक platform ONDC और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं, इन तीनों तरह के infrastructure, social, physical और digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से, पुरानी सोच से अलग, गती भी तेज होगी, scale भी बहुत बढ़ा होगा, and scale और speed इतना बढ़ेगा, कि उससे scope भी बढ़ जाएगा, ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक तामस हैं, हमारे देश में, urbanization को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी, भाजपा उसे आउसर के रूप पर देखती है, हम देश में, नएने satellite towns बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का growth center बनेंगे, रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे, देश के aviation sector के विस्तार पर भी, भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है, भारत ने, वो अपने साथ, employment की भौत दारी नई संभावना है लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप, इससे जुड़ा, लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन, ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, इस सेक्टर, देश के छोटे शहरों में रहने वाले वुवाओं के लिए भी, dream center बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा, देश के कोने कोने में, बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में, बंदे भारत के, तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत, sleeper, बंदे भारत, chair, chair car, और बंदे भारत, metro, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुलिख भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं, और करीब परीब पूर्णता पर पहुँच रहे हैं, उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पश्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है, अब भाजपा का संकल्प है, आने वाले समय में, उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन, दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन, और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन, वैसे उत्तर दक्षिन पूरब पस्चिम चारों दिशाओं में, एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से, हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे, इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा, चाथियों, भाजपा का संकल्प पत्र, देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है, डिफेंस एक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा, आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए, लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं, इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस, ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन निर्भरता पर है, इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में, और अधिक तेजी लाई जाएगी, ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही, परियावरन की दुरुष्टी से भी, देश को सुरक्षा प्रदान करेगा, इससे देश में, बड़ी संख्या में, ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे, हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है, आज हम देख रहे हैं, कि देश में, इलेक्रिक वहिकल का मार्केट, कितनी तेजी से बढ़ रहा है, दज साल पैसे, दज साल पहले, एक साल में, सिरफ, दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे, एक साल में दो हो जार है, जब कि पिछले ही साल, सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल बिके हैं, पूरे देश में, चार्डिंग स्टेशन्स हो, और जरूरी इंफ्रासेकर बनाए जा रहे हैं, और इवेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है, तो मैंने घर में भी जैसे पिएम सुरिय घर से जोड करके, घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग, उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं, इससे उभरते हुए सेक्टर से भी, देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाएं बनने जा रही हैं, साथियों, भाजपा का संकल्प हैं, भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का, ग्लोबल हब बनाने का है, वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा, फार्मा हब होगा, इलेक्टोनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंस्वरंस हब होगा, जब दुनिया के बड़े बड़ेस्चों सेंटर्स भारत में होगे, भारत ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर्स, ग्लोबल टक्नीलोजी सेंटर्स, ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का, बहुत बड़ा हब बनेगा, स्पेस में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्व में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्थिक रुप से भी सम्रुद्ध बनाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफस्तो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्वें बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिरियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, परफार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर कलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स, डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल पले करके आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समचती है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये थे ब्रस्टाचार गरीब का हक चिनता है, मद्यमबर का हक चिनता है राष्टियत सर पर होने वाले, हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है सांथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओलेम्पिस्ट की महिजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुपे देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आये हैं भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वीं जी अमिद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्या वरिष्ठ पदादिकारी गान देश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है असम में बहाद विभू के साथ देश बैशाजिक्षी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुझावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश स्वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्स में से लाखो लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिन्दू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टो की सुचिता को फिर सापित किया है ये संकल्प पत्र बिक्सीद भारत के चार मजबुत संब युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ आपर्चुनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चुनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिबीम्ब है साथ्यो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी-कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उसको एक बार गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरेशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर कभियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कहांड से वो गरीबी में प्लात्वापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम ये सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेट भी भी आरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन आउसद्री के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुक्त इलाच मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों कि सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो कि चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो यह एक नया दाइरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चाहर करोड़ पक के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरित्त जानकारिया राज़्य सरकारों से मिल रही हैं क्योंकि परीवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनानी के शक्यता समभावना नहीं होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्र्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए है अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर गर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में काम करेंगे पी-एम सुर्य गर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके है अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा है गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्टा होता है अगर वो इलेक्टिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीते वर्षों में करोडों लोगों को entrepreneur बनाने का काम मुद्रा योजना ने किया है करोडों के संख्या में इस योजना से job generate हुए है लाखों लोग job creator भी मने है इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोगों की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्का विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूर्थ है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगिनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निबाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपान इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्चर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसी ने नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेंगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो सैकल भी चलाना नहीं जानते हside गाउं में हमें कोई पूच्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बेहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एगरिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ ववस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सब को सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे प्रशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े अकरांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाब होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाएजाएगे हमारे मचली पालक साथियों को सी वीड की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो उरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड दिया जाएगा भाजपा ने किसान समरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरव दिवस मनाना ताइक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय स्तर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरव अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमी की भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों, भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंत्र में विस्वास करती है हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है, तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपा हर प्रकार के नए उपकरम शुरू करेगी, प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपादवारा, विश्व प्रवासी, ग्लोबल टुरिस्ट को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो, लो थल हो, होई सला के पवित्र मंदिर समो हो, बौद सल हो, जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक online competition भी चल रहा है, जिसमें देश के लोग, टुरिजम के destination की ranking कर रहे हैं यह टुरिजम destination की ranking जो हो रही है, इसकी आधार पर अच्छे tourist destination का जो पसंद लोग करेंगे, उनको सिलेक करके, उनके सरवांगिन विकास के लिए, development के लिए और विदेशी touristों को भी आकर्षित करें उस रूप में, लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है tourism वो सक्टर है, जो सबसे कम निवेश में, सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है tourism बढ़ता है, तो hotel, restaurant, auto rickshaw वाले, taxi वाले, सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा, eco-tourism के नए centers भी बनाएगी, इससे home stay के जो अवसर बनेंगे, उसका लाब हमारे tribal परिवारों को होगा भाजपा सरकार, home stay के लिए, महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों, 21 सदी के भारत की बुनियाद, भाजपा तीन तरह के infrastructure से मजबूत करने जा रही है पहला है social infrastructure, दूसरा है digital infrastructure, तीसरा है physical infrastructure social infrastructure के लिए हम नए नए educational institutions खोड़ रहे हैं, universities बनवा रहे हैं, medical college बनवा रहे हैं, आविशमान आरों के मंदिर गामों में बना रहे हैं, इतना ही नहीं, हमारे जो business का truck drivers हैं, उनके लिए हम highway के पास उनको sufficient rest मिले, accident कम हो, इसके लिए बहुत बड़े infrastructure डेवलप करने जा रहे हैं, ताकि driver सफर के दर्मियान highway पर, जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए, अन्य सुविधा के लिए चाहिए, रेश करना हो, तो उसको मिले, तो ऐसे बारिद बारिद अन्य शेत्रों को ढूंड करके, हम social infrastructure पर बल दे रहे हैं, दूसरा है, physical infrastructure, इसलिए हम देश भर में, highway, railway, airway, waterway, उनको आधुनिक बना रहे हैं, तीसरा है, digital infrastructure है, और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं, और industry 4.0 के लिए digital infrastructure यह उसकी backbone होती है, हम industry 4.0 को ध्यान में रखते हुए, हमारे digital infrastructure को त्यार कर रहे हैं, हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं, common service centers की संख्या बढ़ा रहे हैं, ondc, online जो लोग खरीदी करते हैं, उसके लिए platform ondc और telemedicine का विस्तार कर रहे हैं, इन तीनों तरह के infrastructure, social, physical और digital infrastructure का मजबुती से विस्तार, भाजपा की एक प्रमूख, एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग, गती भी तेज होगी, scale भी बहुत बढ़ा होगा, and scale और speed इतना बढ़ेगा, कि उससे scope भी बढ़ जाएगा, ये भाजपा की सर्वोच्च प्रास्फिक कामस हैं, हमारे देश में अर्बनाइजेशन को, शहरी करण को, पहले की सरकारे चनोती माना करती थी, भाजपा उसे आउसर के रूप पर देखती है, हम देश में नएने satellite towns बढ़ाएंगे, जो देश के विकास का growth center बनेंगे, रोजगार के नए अउसर बढ़ाएंगे, देश के aviation sector के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है, अभी देश ने, आपको पता होगा, करीब एक हजार से जादा नए विमान का order दिया हुआ है, भारत ने, वो अपने साथ employment की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे, पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साथ, इससे जुड़ा logistics, transportation, ऐसे अनेक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे, इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वुवाओं के लिए भी dream center बनने जा रहे हैं, साथियों, भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी, देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे, बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चेर, चेरकार और बंदे भारत मेट्रों, इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे, उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं, आधुलिप भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए, आज अमदाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा हैं, और करीब करीब पुर्णता पर पहुंच रहे हैं, उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन, आज जैसे पस्टिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है, अब भाजपा का संकल्प है, आने वाले समय में, उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन, दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन, और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन, वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पस्टिम चारों दिशाओं में, एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से, हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे, इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा, चाथियों, भाजपा का संकल्प पत्रों, देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है, डिफेंस सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा, आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए, लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं, इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस, ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन निर्भरता पर है, इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, ग्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में, और अधिक तेजी लाई जाएगी, ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही, परियावरण की दुर्ष्टी से भी, देश को सुरक्षा प्रदान करेगा, इससे देश में, बड़ी संख्या में, ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे, हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है, आज हम देख रहे हैं, कि देश में, इलेक्ट्रीक वहिकल का मार्केट, कितनी तेजी से बढ़ रहा है, दज साल पहले, एक साल में, सिरफ दो हजार इलेक्ट्रीक वहिकल बिके थे, एक साल में दो हो जार है, जब कि पिछले ही साल, सत्रा लाग से जादा इलेक्ट्रीक वहिकल बिके हैं, पूरे देश में, चार्डिंग स्टेशन्स हो, और जरूरी इंफ्रासेक्टर बनाए जा रहे हैं, और इवेहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है, तो मैंने घर में भी जैसे पिएम सुर्य घर से जोड करके, घर में भी चार्डिंग स्टेशन्स और मुप्त में ट्राविलिंग, उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं, इससे उभरते हुए सेक्टर से भी, देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाएं बनने जा रही हैं, साथियों, भाजपा का संकल्प है, भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर स्का ग्लोबल हब बनाने का है, वो समय दूर नहीं, जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा, फार्मा हब होगा, इलेक्टोनिक हब होगा, आटो मुबाइल हब होगा, सेमी कंड़क्टर हब होगा, इनोवेशन हब होगा, लीगल इंशॉरंस हब होगा, इनोवेशन हब होगा, वो दुन दूर नहीं, जब दुनिया के बड़े-बड़े एकोनमी सेंटर भारत में होगे, भारत, ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स, ग्लोबल टेकनोलोजी सेंटर्स, Global Engineering Centers का बहुत बड़ा हब बनेगा Space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्वम है बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निश्विद रोड मैप से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायर कलपना भी नहीं की होगी जात्यों अज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्वकी स्थिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहे भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत्वाली स्थीर सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समृद्ध बनाएं ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्ध है आज आपने देखा है कि भाजपा का ये संकल्प पत्रा भाजपा का ये मनिफस्तो अईसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्बैंक बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आएगे रिफार्म परफार्म ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड गवरनन्स डिजिटल गवरनन्स और डेटा गवरनन्स के लिए देश में आवश्यक इंफ्रास्टेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल पर लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई किये ब्रस्टाचार गरीब का हक्षिनता है मद्यंबर का हक्षिनता है राष्टियत तर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए है अब गरीब को उसका हक्षिनता है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एम्बिशन देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एम्बिशन ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान के सफलता देखी अब हम गगन यान का गवरव अनुभव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम ओल एम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागें ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल के पत रखो मोदी की गारंटी के रुप में देश वास्यों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ एक सो चलोई सालिस करोर देश वास्यों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल पर पत्र ले करके आए हैं भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वी जी, अमिद भाई, निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ट पदाजिकारी गान जेश के कौने कौने में उपसित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नववर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाद विभू के साथ देश बैसाजिक्षी का जश्न भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशु हो या फिर तमिल नाडु में नव वर्ष पुथांडु हो सबको सुपकामनाओं का दोर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं और मा काच्याईनी अपने दोनों भुजाओं में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिये जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोक्री निवेज से नोक्री पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ अपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्रक्चर निर्माण से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे हैं भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांशाओं का प्रतिवीम्ब है साथियो भाजपा सरकार जे पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परनाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बाहर आएं इनको भी दोक्तर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीजे सभालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बाहर निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशकता होती हैं ताकि किसी भी कहाण से वो गरीबी में प्लातापिस जाने के लिए मजबूर न हो जाएं इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम यह सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशन युक्तव और उसके मन को संतोस देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन आउसद्री केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहट पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इन निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आयूश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्ग चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते है एक घर से दो घर बन जाते है और खुद नया घर बनानी की शक्यता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड़ और घर बनाने का संक्र्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्त बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की दिशा में आकाम करेंगे पी-एम सुर्य घर मुप्त बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उस से उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरब जाएगा साथियों बीचते वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने हैं इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता भी सवास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बड़ बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बीन बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का कर्टी जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाव देहाद के भी रेडी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभिधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिकता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्ट्चर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपाने ट्रांसजेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाएरे में लाने का दिन नहीं लिया है साथियों भारत आज विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूहों को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीए नमो ड्रोन दीती योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलट की बन गई है हम ड्रोन पाइलोट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एगरिकलचर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नो लोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भेतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है PM किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समुरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले करके आएगी और ये बहुत बढ़े करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना शुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफुड पर बहुत अधिक बल लेने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसानों को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आत्म निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भाजपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेशिंग क्लस्टर बनाए जाएगे हमारे मचली पालक साथियों को सीवीर की खेती और मोती की खेती के लिए भी प्रोटसान दिया जाएगा धर्ती मा की रक्षा के लिए प्राकुरुतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर बल दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवोर्सरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोड़ दिया जाएगा भाजपा ने किसान समुरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के नए आवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्लांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे साथियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय गवरल दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पतीस में बगवान बिर्सा मुंडा की एक सो पचासवी जनमजनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गवरो अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय विरासत पर अनुसंधान को भी पोत्साहित करेगी डिजिटल जन जातिय स्कला अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन उपज आधारिक, स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया जाएगा साथ्सों से जादा एक लब्य स्कूलों के निर्माण के लक्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासद भी उस मंत्र में विश्वास करती है हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्माण करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाजपां हर प्रकार के नए उपक्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे देश में टुरिजम का जो पोटेंशन है उसे भी अनलॉग किया जाना बाकी है भाजपादवारा विश्व प्रवासी ग्लोबल टुरिश को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिटेज के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लो थल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौद सल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपूडिशन भी चल रहा है जिसमें देश के लोग तुरिजम के डेस्टिनेशन की रैंकिंग कर रहे हैं यह टुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे टुरिस्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलेक करके उनके सर्वांगिन विकास के लिए डेवलप्मेंट के लिए और विदेशी टुरिस्टों को भी आकरशित करें उस रूप में लाने की दिशा में हमारा काम आगे हमने सोचा हुआ है टुरिजम वो सक्टर है जो सबसे कम निवेश में सबसे जादा रोजगार प्यदा करता है टुरिजम बढ़ता है तो होटल, रेस्टोरंट, होटो रिक्षा वाले, टैक्सी वाले सभी को इससे पायदा होता है भाजपा, इको टुरिजम के नए सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अउसर बनेंगे, उसका लाब हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथिओं, 21 सदी के भारत की बन्याद भाजपां तीन तरह के इंफ्रस्टेक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है Social Infrastructure, दूसरा है Digital Infrastructure, तीसरा है Physical Infrastructure Social Infrastructure के लिए हम नए नए Educational Institutes खोड़ रहे हैं Universities बनवा रहे हैं, Medical College बनवा रहे हैं आउशमान आरोर के मंदिर गामों में बना रहे हैं इतना ही नहीं, हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर्स हैं उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस्ट मिले, एक्सिडेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रास्टेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं ताकि ड्राइवर्स सफर के दर्मियान हाइवेज पर जो समय उसको स्नान के लिए चाहिए, अन्यसु विधा के लिए चाहिए, रेस्ट करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक-बारिक अनेक शित्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रास्टेक्टर पर बल दे रहे हैं दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्टेक्टर इसलिए हम देश भर में हाइवेज, रेलवेज, एरवेज, वोटरवेज, उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्टेक्टर और इसलिए हम 5G विस्तार कर रहे हैं, 6G पर काम कर रहे हैं और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्टेक्टर यह उसकी बैकबॉन होती है हम Industry 4.0 को धान में रखते हुए हमारे Digital Infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को ऑनलाइन बना रहे हैं Common Service Centers की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC ऑनलाइन जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए एक प्लेटफर्म ONDC और टेली मेडिशिन का विस्तार कर रहे हैं इन तीनों तरह के Infrastructure Social, Physical और Digital इंफ्रा का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच से अलग गती भी तेज होगी स्केल भी बहुत बढ़ा होगा स्केल और स्पीड इतना बढ़ेगा कि उससे स्कोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सरवोच्च प्रास्विक तामस है हमारे देश में अर्बनाईजेशन को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती थी भाजपा उसे आउसर के रूपे देखती है हम देश में नएने सेटलाइट टाउन्स बढ़ाएंगे जो देश के विकास का ग्रोट सेंटर बनेंगे रोजगार के नए अउसर बढ़ाएंगे देश के एवियेशन सेक्टर के विस्तार पर भी भाजपा का जोर है अभी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजार से जादा नए विमान का ओरडर दिया हुआ है वारत ने वो अपने साथ एम्प्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावना है लेकर आएंगे पाइलर्ट, एरलाइन क्रू, ग्राउंड साप इससे जुड़ा लोजिस्टिक, ट्रांस्पोर्टरशन ऐसे अनेग सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे इस सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाले वाओं के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे है साथियों, भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेनों का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडल चला करेंगे बंदे भारत स्लीपर, बंदे भारत चैर कार और बंदे भारत मेट्रो इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठाने जा रहे हैं आधुलिप भारत की और विश्तित भारत की दिशा में जाने के लिए आज अम्दाबाद, मुंबई, बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब करीब पुर्णता पर पहुँच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिव हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाजपा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पसिम चारो दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम आधुनित्ता की तरफ जाने को गती देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा चाथियों भाजपा का संकल्प पत्रों देश को आत्मन दिर्भर ताकी तरफ ले जाने वाला है डिफेंस एक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग खर्ज करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बड़ा फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन निर्भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनोल की ब्लैंडिंग हो ग्रीन हाइड्रोजन हो रिजियोबल एनर्जी हो गोबर्दन हो बायो फियल हो सभी छेत्रों में और अधिक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परियावरण की दुर्ष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान करेगा इससे देश में बड़ी संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरीत रोजगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी तेजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सुरफ दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जारा है जबकि पिछले ही साल सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल बिके है पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन्स हो और जरूरी इंफ्रासेक्र बनाए जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना बढ़ाव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीएम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन् और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाए बनने जा रही है सासियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के हर उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमी कंड़क्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉंट्रेक्टिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े economy centers भारत में होंगे भारत, global capability centers, global technology centers, global engineering centers का बहुत बड़ा हब बनेगा space में भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे विश्म में बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निस्पिद road map से हम आगे बढ़ेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी सारी opportunities लेकर आएगा जिसकी उन्होंने शायत कल्पना भी नहीं की होगी जातियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तनाव पूर्ण है पुरा विश्व संकट के ऐसे समय में इन छेत्रों में रह रहें भारतियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्मित्ता है और जब दुनिया में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाव चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूर्ण भहमत वाली स्थीर सरकार की आवसक्ता अनेक गुना बढ़ जाती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फिक रुप से भी समुरुद्ध बनाए ऐसी सरकार जो देश को विश्षीद भारत की तरफ तेज गती से ले जाए और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्द है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानोता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्में बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पीछे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधिनियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आए रिफार्म, पर्फार्म, ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेजी से आगे बढ़ेंगे गुड गवर्नन्स, डिजिटल गवर्नन्स और डेटा गवर्नन्स के लिए देश में आवश्यक्त, इंफ्रास्रेक्टर और इकोसिस्टिम तैयार किये जाएंगे हम बन नेशन, बन इलेक्शन के विचार को भी साकार करने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे बीजेपी, युनिफॉर्म सिविल कोड को भी देशित में उतना ही आवश्यक्त समझती है आपने देखा है कि पिछले दज साल में ब्रस्टाचार पर भाजपा सरकार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई की ब्रस्टाचार गरीब का हक छिनता है, मद्यमबर का हक छिनता है राश्टियत सर पर होने वाले हजानों करोड के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लूटने वाले जेल जा रहे हैं ब्रस्टाचारियों पर ऐसे ही निरंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मोधी की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से कहा था कि यही समय है, सही समय है आने वाले एक हजार वर्षों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला ये उत्तम से उत्तम अवसर है, उत्तम से उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर, चार जून के नतीजे के बाद, तुरंट तेजी से काम शुरू हो जाएगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लान पर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लोगों का एंबिशन, देश के एक सो चालिस करोर वासियों का अपना एंबिशन, ये मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी, अब हम गगन यान का गवरव अनुभाव करेंगे अभी हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा, अब हम ओलेम्पिस्ट की मैजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वाले ये नया भारत रखतार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के रुप में देश वासियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 करोर देश वासियों के सपनों को हकिकत में बुनने के लिए हम ये संकल्प पत्र लेकर के आए है भारतिय जनता पार्टी के राष्टी अध्यक्ष श्रिमान जेपी नड़्डा जी राजनास्वी जी हमीद भाई निर्मला जी भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी जान देश की कौने कौने में उपत्रित सभी भाजपा कार करता है आज बहुत ही शुब दिन है देश के कई राज्यों में इस समय नव वर्ष का उत्सा है बंगाल में पोएला वैशाक का आनन्द है असम में बोहाग विभू के साथ देश बैसाजिक्खी का जश्ण भी मना रहा है ओडिसा में पाना सक्रांती हो केरल में बीशू हो या फिर तमिल नाडू में नव वर्ष पुथांडू हो सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है आज नवरात्री के छठे दिन हम सभी मा काट्याइनी की पूजा करते हैं और मा काट्याइनी अपने दोनों भुजावों में कमल धारण किये हुए है ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिरवाद है इनके सब के साथ सोने में सुहागा आज बाबा साब आमबेड करकी जेनती भी है ऐसे पावन समय में आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है मैं आप सभी को सभी देश समासियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं राजना जी और उनकी पीरी टीम को भी इस उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिनंदन करता हूँ मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिय जनता पार्टी के प्रती अब प्रतीम विश्वास रखते हुए जो सुझाव बेजे इस संकल पर पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ साथियों पूरे देश को भाजपा के संकल पर पत्र का बहुत इंतजार रहता है और इसका एक बड़ा कारण है दस वर्षों में भाजपा ने अपने संकल पर पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल पर पत्र विक्सित भारत के चार मजबुत संप युवाशक्ती नारी शक्ती गरीब किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस डिगनिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस निवेज से नोकरी निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में क्वांटिटी अफ अपर्टूनिटी और क्वालिटी अफ अपर्टूनिटी अफ अपर्टूनिटी दोनों पर बहुत जोर दिया गया है एक तरफ हमने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की बात की है दूसरी तरफ हम स्टार्ट अप और ग्लोबल सेंटर्स को बढ़ावा देकर हाई वेल्यू सर्विसिज पर भी ध्यान देने जा रहे है भाजपा के संकल्प पत्र में युवा भारत की युवा आकांचाओं का प्रतिवीम्ब है साथियो भाजपा सरकार ने पिछले दस वर्ष में पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर हमने सिद्ध किया है कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं लेकिन काम बहार रुपता नहीं है जो लोग गरीबी से बहार आएं इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है नहीं तो कभी कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उक पर गरीबी में धकेल देती है हम जानते हैं अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे फिर भी डॉक्टर कहते हैं कि जरा घर जाके महिना दो महिना ये ये चीज़े समालना ये उनके स्वात के लिए कहते हैं वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है उसको भी कुछ समय के लिए बहुत संबल की आवशक्ता होती है ताकि किसी भी कारण से वो गरीबी में प्लाट पीस जाने के लिए मजबूर न हो जाए इसी सोच के साथ भाजपा ने गरीब कल्यान की कई योजनाओं के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साथ तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण युक्तफ और उसके मन को संतोज देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेट भी भी अरे मन भी भरे और जेब भी भरा रहे मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन उसदी के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मान भारत के तहर पांच लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजपा ने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है इस निर्णे सत्तर वर्ष की आयू से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सित्वी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर के परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि इस सत्तर वर्ष की आयू से उपर के हर बुजुर्गों आईश्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्गों चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पांच लाख रुप्य तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये है अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते है एक घर से दो घर बन जाते है और खुद नया घर बनाने की शक्केता संभावना नहीं होती है तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड़ और घर बनाने का संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सस्ते सिलिंडर घर घर पहुँचाए अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस घर घर पहुँचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरिप परिवारों को मुप्तब बिजली कनेक्शन दिये अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरो करने और बिजली से कमाई के अवसर पैदा करने की जिशा में काम करेंगे पी-एम सूर्य घर मुप्तब बिजली योजना हमने लागो की है एक करोड लोग इस पर रिजिस्ट्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस योजना पर और तेजी से काम किया जाएगा गर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेच करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो उसको स्कूटर कार के पैट्रोल डिजल का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करता है तो उससे उसकी चार्जिंग विवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरफ जाएगा साथियों बीटे वर्षों में करोणों लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोणों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं लाखों लोग जॉब क्रियेटर भी मने हैं इस सफलता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक संकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोण की सीमा दस लाख उर्पिय हुआ करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर बीस लाख उर्पिय करने का इरादा किया है और मुझे पक्ता विस्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टिम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों की जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपे काम आएगा इससे शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैसे मिलेंगे आज जाजी के बार पहली बार रेडी पट्री ठेले वाले हमारे भाई बेहनों को डिगनीटी मिले ब्याज के चक्कर से मुक्ती मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक ये बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बीन बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही हैं मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपां इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचांस हजार रुपिय का करती जो लिमिक है उसको बढ़ाया जाएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गांव देहाद के भी रेड़ी पट्री वालों के लिए खोल दिया जाएगा साथियों जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुविधाय दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास योजना में प्रात्थिक्ता दी जाएगी उनकी विशेश जरूरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्टर में बदल करना पड़ेगा डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुप से जान दे करके काम किया जाएगा ट्रांसजेंडर साथियों को भी पहले किसी नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपाने ही प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मान भारत योजना के दाइरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आज विमेन लेड डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरीमा नारी को नए अवसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे बीते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी हैं दस करोड बहनों के सहायता समूहों को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदि बनाने की गारंटी दीदी नमो ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो मुझे कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलर्ट की बन गई है हम ड्रोन पाइलर्ट के नाते पुरे गाउं में एक प्रतिष्टा के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मेरा आनुबह है हमारी माताएं बहने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा कमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एग्रिकल्चर में एक बहुत बढ़ा रिवलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक भूरा के रूप में यह हमारी ड्रोन दिजी प्रस्तापित हो जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार से महिला खिलाडियों को खेलों में आगे बढ़ेने के लिए विशेज प्रोग्रेम और विशेज सुविधाएं बनाई जाएगी बेहनों बेटियों के भैतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइकल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ बवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सबसक्त कर रहे हैं ये भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाएरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वारे भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिकाला भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा सहकारिता से समरुद्धी के वीजन पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारिता नीती ले कर के आएगी और ये बहुत बढ़ा करांतिकारी दिशा में हम बढ़ने वाले हैं देश भर में देरी सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ मेहने पहले ही आएगी अ सवाम तुए